Hello friends, welcome to my channel. Friends, जैसा कि आप जानते हैं कि इस टाइम चल रहा है एनटीपीसी का फ़ेज़ थ्री का एग्ज़ाम। 12 फरवरी तक फ़ेज़ थ्री का एग्ज़ाम चलेगा और कब होगा इसका फ़ेज़ फोर का एग्ज़ाम और कैसे कब डाउनलोड कर सकते हैं इसका एडमिट कार्ड, सिटी पता कर सकते हैं, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपनी वीडियो को। तो उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, गूगल पे डील करिए, सर्च करना है, फर्स्ट लिंक मिलेगा आपको, उस पर क्लिक कर लेंगे और एडमिट कार्ड पे आएंगे। हम बात करने वाले RRB NTPC phase four exam notice. Exam notice हम लोग डाउनलोड करने वाले हैं फ्रेंड्स। तो उसके लिए आपको हम पहले आपको ये बता देते हैं कि नोटिस ही अच्छा बताते हैं। पहले हम लोग ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे। आज हम ऑफिशियल वेबसाइट से देखेंगे कि कैसे आप ऑफिशियल वेबसाइट पे चेक कर सकते हैं। और फिर हम लोग यहाँ दिया है न्यूज़ एंड अपडेट्स, जो लेटेस्ट न्यूज़ होती हैं एनटीपीसी की, आरआरबी की, मतलब रेलवे से रिलेटेड जितनी भी लेटेस्ट न्यूज़ होगी यहाँ पे आपको मिल जाएगी। तो हम लोग थोड़ा सा नीचे आएंगे, दिया है C E N zero one slash two thousand nineteen N T P C, चार दो दो हज़ार इक्कीस को ये नोटिस अपडेट हुई है। फ्रेंड्स, मुझे बनाने में थोड़ा सा लेट हो गया है वीडियो, मुझे पता था लेकिन फिर भी लेट हो गया, किसी कारण मैं नहीं बना पाई, लेकिन अब बना रही हूँ। चार को ये अपडेट हो चुकी है नोटिस और notice phase four of exam scheduling for C B T one, इस पर क्लिक करेंगे, डाउनलोड हो जाएगा। मैं ऑलरेडी डाउनलोड कर चुकी हूँ लेकिन फिर आपको डाउनलोड करके दिखा रही हूँ। Phase four of exam scheduling, phase stage one का ही है, C B T one exam होगा और 12 फरवरी तक फ़ेज़ थ्री का एग्ज़ाम होगा। फिर 15 फरवरी से लेके 3 मार्च तक आपका फ़ेज़ फोर का एग्ज़ाम होगा और उसमें भी फ्रेंड्स अप्रॉक्सीमेशन 15 लाख कैंडिडेट हैं। 15 लाख कैंडिडेट का एग्ज़ाम होगा 15 फरवरी से लेके 3 मार्च तक। दो शिफ्ट में हो रहा है, ये तो आपको पता ही है। ई कॉल लेटर आपके एग्ज़ाम, जब आपका एग्ज़ाम होगा उससे 4 दिन पहले आपको ई कॉल लेटर डाउनलोड हो जाएगा। और Exam Date Exam Date और Exam City, फ्रेंड जिन जिन लोगों का फ़ेज़ फोर में एग्ज़ाम होगा, आप फॉर्म भरने के टाइम पे जो मोबाइल नंबर उस पर अपडेट किए हैं उस पर आपका नोटिफिकेशन आ गया होगा कि किसका एग्ज़ाम कब है, कहाँ है, किस सिटी में है। इतना इन्फॉर्मेशन आपको तभी मिल जाता है जब आपका डेट आता है, जब Exam City आपकी अपडेट हो जाएगी तो। और बहुत लोगों के पास मैसेज जा चुका होगा, जिन लोगों के पास जा चुका है उनका फ़ेज़ फोर में ही एग्ज़ाम है और जिनके पास नहीं आया इसका मतलब उनका फ़ेज़ फोर में एग्ज़ाम नहीं है। ये तो रहा फ्रेंड्स आपकी नोटिफिकेशन।
कि पंद्रह फरवरी से लेकर तीन मार्च तक आपका एग्ज़ाम होगा। अब हम बात कर रहे हैं कि आप Exam City डिटेल कैसे पता कर सकते हैं, अगर जिनके, जिनका नंबर चेंज हो गया, किस वजह से वो नहीं कर पा रहे हैं, तो check phase four exam city detail, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे फ्रेंड्स आपको रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है पासवर्ड में और लॉगिन कर लेना है, बस इतना करना है, आपका स्लिप ओपन हो जाएगा। आई होप फ्रेंड्स ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहती है तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you friends watching this video.